हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल STENO BROTHERS में। तो दोस्तों, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं SSC stenographer 2020 grade C and D examination की एक्सपेक्टेड फाइनल CUTOFF। तो गाइस, जैसा कि आप लोग प्री की कट ऑफ देख ही चुके हैं और जो लोग भी सेलेक्ट हुए हैं स्किल टेस्ट के लिए उनको कॉन्ग्रेचुलेशंस। तो गाइस, चलते हैं वीडियो में आगे की तरफ। तो गाइस, जैसा कि जो मेरा एस्टिमेट जो है, मतलब जो डेटा के हिसाब से जो भी रिकॉर्ड मैंने देखा है, तो उसमें मैंने ये देखा कि जो number of students who score more than 146.7, मतलब जो यूआर की कट ऑफ गई है वो 146.7 गई है। और जिन और जो लोग जो मतलब कैंडिडेट्स जिन लोगों ने 146.7 से ज़्यादा स्कोर किया है वो टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट्स हैं 2202। अब गाइज़, जैसा कि आप लोगों को पता है कि 50% लोग इसमें अप्रॉक्स मतलब अपीयर होंगे स्किल टेस्ट के लिए। तो गाइज़, लगभग 1000 से 1100 और ये 1100 1200 भी हो सकता है। तो मान के चलते हैं 1000 से 1100 इसमें लोग अपीयर होंगे। इसके बाद गाइज़, हम लोग ये मानते हैं कि जैसे अभी तक देखा गया है कि लगभग 50% से 60% लोग स्किल क्वालिफाई कर लेते हैं GRADE D का। तो चलिए मान के चलते हैं कि 50% लोग इसमें GRADE D का डिक्टेशन मतलब स्किल क्रॉस कर लेंगे, जिन लोगों के मार्क्स 146.7 से ज़्यादा हैं। तो गाइज़, लगभग 500 से 550 लोग GRADE D के लिए क्वालिफाई हो जाएंगे, जिन जो स्किल क्वालिफाई कर सकते मतलब कर लेंगे। तो गाइज़, आगे चलते हैं। अब गाइज़, जो मेन जो मेन बात है वो यहाँ से स्टार्ट होती है। तो गाइज़, जैसा कि हम लोग देख सकते हैं SSC STENO 2020 में जो टेंटेटिव वैकेंसीज़ हैं उसमें यूआर की जो वैकेंसी है, टोटल यूआर वैकेंसीज़, तो गाइज़ वो है 405। और जो हम लोगों का डेटा लिया है वो 146.7 मार्क्स से ज़्यादा जो लोग हैं जो स्किल टेस्ट क्वालिफाई कर सकते हैं वो हैं 500 से 550। और ये 600 भी जा सकता है गाइज़, कोई बड़ी बात नहीं, क्योंकि अब जितने भी लोग हैं वो स्किल सीखेंगे, अच्छे से सीखेंगे, क्योंकि इस समय गवर्नमेंट जॉब की बहुत ही ज़्यादा मारा मारी है, इसलिए ये 500 से 550 और 650 भी जा सकता है। तो ये गाइज़ यूआर की वैकेंसी पे काफ़ी बड़ा फ़र्क पड़ेगा इससे। तो गाइज़ अब चलते हैं, therefore expected CUTOFF for grade D UR category equal to 146 point plus. ये मैंने क्यों कहा, ये मैंने गाइज़ इसलिए कहा कि जैसे आप लोगों को पता है 146.7 मार्क्स से ज़्यादा जिन लोगों ने प्री क्वालिफाई किया है वो है 2202। अब गाइज़ इसमें से 50% लोग नहीं जाएंगे, जैसे कि हम लोगों ने SSC STENO 2019 का स्किल टेस्ट में भी देखा, GRADE D के लिए 7,700 अप्रॉक्स बच्चे क्वालिफाई किए गए थे, जिसमें से 4,402 लोगों ने, 4,444 लोगों ने स्किल टेस्ट दिया, मतलब वही अप्रॉक्स 50% लोगों ने दिया। तो गाइस जैसे हम लोग ऐसे ही एक सौ, ए, ट्वेंटी ट्वेंटी एग्ज़ाम में भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो लोग स्किल देने जाएँगे वो फिफ्टी परसेंट के अप्रॉक्स जाएँगे। तो जैसा कि हम लोगों ने देखा कि one forty six point seven marks से ज़्यादा दो हज़ार दो सौ दो लोग हैं तो इनमें से ग्यारह सौ बारह सौ के अप्रॉक्स लोग स्किल देने जाएँगे। और ऐसा ही होता है कि जो लोग स्किल देते हैं उनमें से पचास परसेंट ही क्वालिफाई कर पाते हैं और कुछ लोग जाते भी नहीं हैं। तो इस हिसाब से गाइज़ one forty six point seven marks से ज़्यादा जो स्किल मतलब जो लोग स्किल टेस्ट क्वालिफाई कर सकते हैं वो उनकी संख्या साढ़े पाँच सौ के आसपास हो जाएगी। और गाइज़ हमारे पास यू आर की वैकेंसी है, वो सिर्फ चार सौ पाँच वैकेंसी हैं। और आपको पता है कि ऊपर से चार सौ पाँच लोग लिए जाएँगे, क्योंकि कट ऑफ का मतलब यही होता है मेरिट में ऊपर से चार सौ पाँच लोग। तो जब हमारे पास कैंडिडेट्स पाँच सौ से साढ़े पाँच सौ क्वालिफाइड हैं और वैकेंसी you are की चार सौ पाँच है, हाँ गाइज़ वो हमें पता है कि हो सकता है ये वैकेंसी बढ़ भी सकती हैं, मतलब चार सौ पाँच से साढ़े चार सौ, पाँच सौ भी हो सकती हैं, बट फिर भी हमारे पास जो बच्चे क्वाली स्किल टेस्ट क्वालिफाई करेंगे वो ज़्यादा ही हैं। तो ये मान के चलिए गाइज़ you are की कट ऑफ GRADE D की अगर वैकेंसीज़ इतनी ही रहती हैं, इतनी हैं, और अगर इनमें से दो सौ ढाई सौ भी बढ़ती हैं तब भी वन फोर्टी सिक्स से ज़्यादा ही जाएगी cut off you are category की। और गाइज़ जो भी लोग ये वीडियो बना रहे हैं कि one forty three, one forty one, one forty five से कम की जो भी मतलब कट ऑफ एक्सपेक्टेड बता रहे हैं वो गाइज़ बिल्कुल फेक है, मतलब उस पर आप ना विश्वास करें, क्योंकि आप भी देख सकते हैं 2018 का डाटा उठा के कि 2018 में 1500 अप्रॉक्स वैकेंसी थी और तब भी GRADE D की एक्सपेक्ट जो फाइनल कट ऑफ थी वन वो 143 गई थी। तो गाइज़ जब 2018 में 1500 वैकेंसीज थी और तब कट ऑफ एक सौ तिरालीस गई थी, तो गाइज़ 2020 में तो साढ़े आठ सौ के अप्रॉक्स ही वैकेंसी हैं, तो एक सौ तिरालीस कट ऑफ कैसे जा सकती है? मतलब मैं ये पूछना चाहता हूँ कि एक सौ तिरालीस कट ऑफ नहीं जा सकती, एक सौ छियालीस प्लस ही जाएगी, मतलब एक सौ छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस के आसपास ही जाएगी। तो गाइज़ अब ऐसे ही बाकी कैटेगरीज़ का भी एक्सपेक्टेड कट ऑफ देख सकते हैं। तो 2020 के लिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ तो ये रहेगी यू आर के लिए 145 से 148, ओबीसी के लिए 142 से 145 और ई डब्ल्यू एस के लिए 131 से 134। S C S T category का गाइज़ हम मुझे, मुझे कुछ नहीं पता, उनका थोड़ा अनसर्टेन रहता है, कट ऑफ उनकी बढ़ भी सकती है घट भी सकती है, तो इसलिए मैंने उनका एक्सपेक्टेड कट ऑफ नहीं बताया यहाँ पे। और ई डब्ल्यू एस की गाइज़ यहाँ पे एक सौ इतनी कम इसलिए रहेगी क्योंकि ई डब्ल्यू एस की कट ऑफ गाइज़ इसमें 131 से 134 इसलिए रहेगी क्योंकि ई डब्ल्यू एस के लिए जो 2020 में लोगों ने अप्लाई किया है उनमें से कई लोगों के पास ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट नहीं था, बट फिर भी उन्होंने अप्लाई करते हुए बताया है कि मेरे पास ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है। तो इस हिसाब से गाइज़ ई डब्ल्यू एस के कैंडिडेट्स ज़्यादा नहीं है, इसीलिए आप खुद ही देख सकते हैं 83.5 मेरिट, मतलब सारी कैटेगरीज में सबसे कम मेरिट गई है ई डब्ल्यू एस की, जो लोग GRADE D के लिए क्वालिफाई किए गए हैं। तो गाइज़ ये है मेरी कट ऑफ मेरे एक्सपेक्ट के अनुसार। अब हो सकता है कुछ लोगों को बुरा लगे, भाई ऑब्वियस है जिन लोगों के 145 मार्क्स से बिलो होंगे वो मेरे वीडियो को डिसलाइक भी करेंगे। तो guys I am ready for this, but जो ट्रुथ है वो ट्रुथ है।
आप खुद ही सोच सकते हैं कि 2018 में जब 1500 वैकेंसीज थी तो एक सौ तिरालीस कट ऑफ़ गई तो 2020 में जब 800 चलिए मानते हैं इसकी ये वैकेंसीज एक हज़ार हो जाएँगी, बट एक हज़ार से ज़्यादा नहीं होंगी। तो एक हज़ार से जब एक हज़ार वैकेंसी रहेंगी तो एक सौ तिरालीस कट ऑफ़ नहीं जा सकती, एक सौ पैंतालीस से ऊपर ही जाएगी गाइस कट ऑफ़। तो गाइस मैं बस इतना ही कहना चाहता हूँ। और गाइस वीडियो अगर लाइक पसंद आया हो तो लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। Thank you guys.